सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरूजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेक्नलोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए दोस्तों बहुत एक लंबे इंदजार के बाद में लेके आगे है यू टेली वेंचर सापके लिए नया फोन जिसका नाम है यू यू यूरेका ब्लैक वहाँ पे लिखा है ब्लैक एंट फॉर ओल लेकिन किये है बहुत सारे बड़े बड़े काले काम आपच इस वीडियो को आ इस पहले सबसे पहले जल्दी से बात करते हैं इस फोन की स्पेक्स के बारे में उसकी बाद में हम आगे और पता लगाएंगे इस फोन के बारे में क्या सही है क्या गलत दूसलिके यहां पर जो है यू यू यूरेका बलैक इसमें आपको मिलेगा 5 इंचिस का फुल एचडी A53 की डिजाइन के उपर, बनाया गया है 28 नानो मीटर की टेकलोजी को काम लेने के बाद में, साथ में मिलेगा Adreno का 505 GPU, 4 GB की RAM, 32 GB की स्टोरिज, इसको अब चाहने तक स्पैंड भी कर सकते हैं, आपको मिल जाएगा एक Standard Hybrid Sim Slot, इसके अलावा, यहाँ पर दोस्तोर बैटरी है, वो है 3000 mAh की Fast Charging का Support नहीं मिलता है, जो आपको Box में Adapter मिलता है, वो है 5 V 1.5 Ampere का, जो दोस्तोर रियर कैमरा है, वो है 13 Megapixel का Sony का IMX258 Sensor, Dual LED Flash F 2.0 का Aperture, जो Front Camera है, वो है 8 Megapixel का, और यहाँ पर भी आपको मिलता है, एक Moonlight तो नहीं, लेकिन Simple LED Flash, और इसके बाद दोस्तोर रियर कम्प्लीट डिजाइन है, वो बना है Metal से, पीछे कुछ प्लास्टिक पार्ट्स भी आपर काम मिलिये गए हैं, सामने दोस्तों आपको मिल जाएगा एक Fingerprint Scanner, जो OS है, वो है Android 6.0 रेने के Marshmallow, और बस यह है Complete Package, यू Eureka Black का, दोस्तों प्राइस है इस फोन की, वो है 8,999 रुपे, और यहाँ पर इस जो फोन है, आपको मिलेगा exclusively Flipkart की ओबर 5 जून से, अब देखो मैं आपको जूस्तों अगर बताऊं इस फोन के बारे में, तो मैं personally इन specs से okay हूँ, मतलब मुझे ऐसा लिए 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 कि Micromax ने प्राइस बहुत ज्यादा कर दिया, या specs जो है वो बहुत ही गटिया दे दी है, हाला कि मेरे को doubt है कि इस phone में gyro sensor है या नहीं, because कहीं पे clearly mentioned नहीं है, तो हो सकता है gyro हो, हो सकता है gyro ना हो, लेकिन इसके अलावा ठीक है, Snapdragon 430 जो थोड़ा सा पुराना processor है, इसके बाद में 435 आ गया है, लेकिन आपको ज़्यादा major differences नहीं मिलते हैं, 430 और 435 के बीच में, हाँ, जो modem बगर है उसको improve किया गया, लेकिन इसके अलावा performance बगर है more or less same होनी चाहिए, एक जो मुझे ठिर्फ छोटा सा doubt है वो यह है, कि उसका screen का display है, वो है full HD, अब यहाँ पर दूसरों फुल HD है, उसमें होता क्या है, कि जो 430 है ना, वो maximum full HD ही support करते हैं, तो ऐसे में शायद processor पर load आए, तो शायद कुछ lag मिल सकता है, मैं confirm नहीं बोल रहा हूँ, शायद मिल सकता है, विकाज यहाँ पर गरब देखेंगे Xiaomi ने, तो उसने यूज किया है 720p, तो इसी लिए आपको और भैठर performance मिलती है, चलो इस बात को निकाल दो, 9000 रुपे के अंदर 4GB RAM वाला ये phone, मुझे लगता है कि हाँ ठीक है, ओके है, acceptable है, मान लेते हैं, लेकिन क्या ये phone original है, दोस्तो मुझे जब इस phone के बारे मैंने देखा, specs देखी, तो यार, दिमाग में सिर्फ एक ही खयाल आया, कि कुछ तो गडबड है, दया, कुछ तो गडबड है, ऐसा नहीं हो सकता कि ये phone, ऐसे कैसे आ सकता है, और Micromax या U Televanger से काम कैसे कर सकते हैं, ये वास्ता कुछ नहीं किया, थोड़ी सी Google की मदद, और थोड़ा सा और दिमाग खोला, तो दोस्तो मालूम चला कि ये जो phone है, ये एक rebranded phone है, जो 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 दोस्तो phone का नाम है, वो है, वीको की तरफ से आने वाला, यूफील प्राइम और ये phone, एक साल पहले लाँज हो चुका है, 2016 में, क्यों, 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 क्यों rebranding यार, मतलब इतना time लगाया, एक साल लगाया इस phone को दुबारा इंडिया में लेके आने में, और क्या किया, पीछे वो घिस घिस किया, अपने black color को चमकाया, chrome polish जो पीछे की है अपने, यार मतलब ना, गुसा आता है कभी-कभी, हाँ ठीक है यार, फोन जैसा भी आपने बना दिया, हीरे मोती जड़के लेके आगे, लेकिन originality कहाँ पे, इसके अंदर innovation कहाँ पे है, एक साल का टाइम आपने क्यों ले लिया फिर बिनाबाद, अब ही आप खुछ सोच के देखो, कि अगर वो ही Vico वाली company, इंडिया में आचुकी होती, इंडिया में उसके phone बिकरे होते, तब क्या करता यू यू यूरे का, कुछ और, कुछ और phone को ढूनता, ऐसा phone, मतलब उनको चाहिए कि ऐसा phone, जो इंडिया में ना मिलता हो, बस इंडिया के बाहर के मिलता है, आप खुछ सोच के देखो, आज एक company, इसका नाम है Lamborghini, वो cars बनाती है, Italian company है, आप इंडिया में उसी car की duplicate बना लो, copy बना लो, design, design, सब कुछ सेम तू सेम कर लो, मतलब कुछ भी कर लो, तो आपको दुनिया में कौन लिके जाएगा, global platform के उपर, सबको मालू मैं कि original कौन है Lamborghini, यह क्या पर हो, मतलब ऐसे case के अंदर हम क्या करते हैं, बस local अपने को market के अंदर हाँ, हमने कुछ किया, हमारी innovation आई, और उस चक्रे बस देखते हैं, ऐसा phone जो भार कहीं पर मिलता हो, इंडिया में ना मिलता हो, किसी ने इसके बारे में सुना ना हो, तोड़ा सा एक दम दबा-दबा सा नाम हो, उस ही के नए डबे बनवाए, नए पीछ अपने logo चपाया, थोड़ी और polish मारी हो, और बस लेके आगए इंडिया में, अब यह phone जो है, यह make in India है के नहीं है, मेरे को दोजबात की ओपर भी बहुतलब, वो लगता है, बता नहीं कहीं पर लिखा होगा के नहीं लिखा होगा, तो यार इसका फिर सेंस क्या है आपने, मतलब वी आर कमें, ब्लाग, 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 ब्लाग काम जो सारे है, खुद करके बैठे हो आप यहां पे, ठीक है, फोन को मैं बुरा ही नहीं कर रहा हूँ यार, फोन जो है, वो एक एवरेज, डीसेंट, अच्छा फोन रहेगा, अगर आपको शाओमी नहीं मिलता है, फोर जामपल, या फिर आपको चाहिए यूरेका वाला फोन, या माली जी आपको चाहिए एक full HD display, तो आप ऐसे में उसको देख सकते हो, 9000 उपे के अंदर ऐसे नहीं कि घटिया फोन है, अब परफॉर्मसी कारेंटी मेरी नहीं है, भया क्या पता थोड़ी बहुत 19-20 निकल जाए, लेकिन हाँ, on average, at least paper पे ठीक लगता है, ये ना थोड़ा दिल पे चुबने वाली बात है, I think कि शायद अगली बार ऐसा ना हो, तो इस बार ना mixed opinions है, फोन के बारे में तो थोड़ा थमज़ब देने का मन करता है, और जैसी नाम सुन दे, copy का तो भया, पूरा meter down हो जाता है, आप पर बता नीचे comments में कि क्या आप ऐसी copies से परिशान है, मतलब है हमें नया चाहिए ना, हमें innovation चाहिए ना, अब जिसको मालू में वीको के बारे में वो तो इस phone को देखे हसेगा ना, आप दोस्तों मुझे बताई नीचे comments में आपकर इस phone के बारे में, फिलाल के लिए तना है दोस्तों, जैह हिंद, वन्दे मातरम,